जब धनबल साथ हो तो ख्वाब में डूबने की कोई हद नहीं होती। अवध के नवाब नसीरउद्दीन हैदर 1827 से 1837 ने एक ऐसा ही ख्वाब देखा था। नवाब को खगोल और ज्योतिष विधा में बहुत दिलचस्पी थी। उन्होंने कलकत्ता में रहते हुए खगोल विज्ञान का भी अध्ययन किया था। इसीलिए प्राइम मिनिस्टर हकीम मेहदी अली खान ने 1831 में नवाब नसीरउद्दीन हैदर को एक वैधशाला बनाने का प्रस्ताव रखा। हकीम मेहदी को कई परियोजनाएं सौंपी गईं, जिनमें शैक्षणिक संस्थान, अस्पताल और सार्वजनिक उपयोगिता की कई अन्य परियोजनाएं शामिल थीं। यही कारण है कि नवाब ने इंग्लैंड की ग्रीनविच वैधशाला की तर्ज पर एक शाही वेधशाला बनाने का काम शुरू करवाया। कलकत्ता से कैप्टन हर्बर्ट को लखनऊ बुलवाया गया। हजरतगंज के एक विशाल भूखंड पर दो मंजिला वेधशाला बनाई गई। दो बड़े सभागार और नीचे एक बेसमेंट था। ऊपरी मंजिल पर एक छोटा गोलाकार कमरा बनवाया गया। कमरे के ऊपर धातु का एक अर्ध गोलाकार गुंबद था, जिसे चरखी और चक्री से घुमाया जा सकता था। नवाब ने वेधशाला का नाम तारे वाली कोठी रखा। नसीरुद्दीन हैदर ने वैधशाला युवाओं को खगोल शास्त्र और भौतिक विज्ञान के बारे में जानकारी देने के लिए बनवाई थी। कैप्टन हर्बर्ट की डायरी से ऐसा पता चलता है। तीन साल बाद वेधशाला निर्माण की धीमी गति होने के कारण कैप्टन हर्बर्ट की जगह कलकत्ता से लेफ्टिनेंट कर्नल are Wilcox Lucknow बुलाए गए और उन्हें शाही खगोल शास्त्री नियुक्त किया गया। विलकॉक्स की निगरानी में न सिर्फ वेधशाला का काम तेज हुआ, बल्कि उसने इसे इंग्लैंड की वेधशाला ग्रीनविच की तर्ज पर बनवाया। विलकॉक्स ने प्रसिद्ध ग्रीनविच शाही वेधशाला की तरह ही लखनऊ की वेधशाला में उपकरण लगवाए, जिनमें बैरोमीटर, मैग्नेटोमीटर, चुंबक, थर्मोमीटर और बिजली उत्पन्न करने वाले उपकरण शामिल थे। वेधशाला में चार टेलीस्कोप भी थे। मुख्य टेलीस्कोप पीतल के स्तंभ पर लगा हुआ था। ये स्तंभ फर्श से छत से होते हुए ऊपर जाता था और इसकी ऊंचाई 20 मीटर थी। इसी बीच एक हादसा हो गया। नसीरुद्दीन हैदर को किसी ने जहर दे दिया और जुलाई सन 1837 को उनकी मृत्यु हो गई। वेधशाला का निर्माण कार्य अधूरा था। अब चाचा मोहम्मद अली शाह को नवाब बना दिया। अनिच्छा के बावजूद वेधशाला आखिरकार सन 1841 के अंत में बनकर तैयार हो गई। इस पर 19 लाख रुपए से ज्यादा की लागत आई थी। शाही वेधशाला बहुत कामयाब रही और जैसा कि नसरुद्दीन हैदर चाहते थे, यहाँ युवा दरबारियों को खगोल शास्त्र के बारे में पढ़ाया जाने लगा।
शाही बेदशाल को लखनऊ पंचांग निकालने का भी श्रेय जाता है। ये सभी चीजें और प्रकाशन लखनऊ के शाही छापखाने में छापे गए थे। बेदशाला के अनुवादक कमालुद्दीन हैदर ने अपनी किताब सवाने है सलातीन ए अवध में वाजिद अली शाह और अन्य नवाबों के बारे में कई खराब बातें लिख दी थीं। इसलिए अवध के ग्यारहवें और अंतिम नवाब वाजिद अली शाह के नाराज होने के कारण सन अठारह सौ उनचास में बेदशाला बंद कर दी गई। बेदशाला के बंद होने से तारे वाली कोठी बर्बाद हो गई, लेकिन सन अठारह सौ सत्तावन की बगावत में इस कोठी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अंततः कोठी बगावती स्थल बन गई। बगावत के दौरान रणनीति पर विचार विमर्श के लिए क्रांतिकारियों की यहाँ बैठकें हुआ करती थीं। फरवरी सन अठारह सौ छप्पन में अंग्रेजों द्वारा वाजिद अली शाह को सत्ता से बेदखल करने और उनके साम्राज्य को अपने अधिकार क्षेत्र में लेने के बाद अंग्रेजों ने अहमदुल्लाह शाह की संपत्ति पर भी कब्जा कर लिया था। ऐतिहासिक दस्तावेजों के अनुसार उनकी कोठी में तालुकदार, स्थानीय रईस, जमींदार और सामंतवादियों की 2 नवंबर सन अठारह सौ सत्तावन में बैठक हुई, जिसमें अपदस्थ नवाब वाजिद अली शाह की पत्नी बेगम हजरत महल और पुत्र शहजादे बिरजीस कद्र के समर्थन में घोषणा पत्र पर दस्तखत किए गए थे। सन अठारह सौ सत्तावन की बगावत और मार्च सन अठारह सौ अट्ठावन में अंग्रेज सेना द्वारा लखनऊ पर फिर कब्जा करने के दौरान तारे वाली कोठी को बहुत नुकसान पहुंचा नेस्तनाबूद कर दिया गया। स्वतंत्रता के बाद अठारह में कोठी में बैंक ऑफ बंगाल की शाखा खुल गई। बैंक ऑफ बंगाल तीन प्रेसिडेंसी बैंकों में से एक था। बाद में तीनों बैंकों को मिलाकर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना दिया गया था। बाद में Imperial Bank of India State Bank of India में तब्दील हो गया। धरोहरों को जिंदा रखने के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने बीड़ा उठाया। तारे वाली कोठी का रिनोवेशन करा, इसे स्टेट बैंक का लखनऊ मुख्यालय बनाया गया। अच्छी बात है कि कोठी का आर्किटेक्ट डिजाइन व आउटलुक बरकरार रखा गया है। पोस्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें व कमेंट भी कर दें।